देखने वाले हैं दो ऐसी संख्याओं का गुना जिनके इक्याई का स्थान का जोड़ अगर देखेंगे तो वो 10 होगा और बाकी दोनों संख्याएँ समान होंगी। जैसे यहाँ पर सेकंडों में लिखेंगे, दो सेकंड में आंसर होगा सीधा आठ इंटू दो कितना हो गया सोलह और नौ को उसकी अगली संख्या यानी दस के साथ गुना करो हो जाएगा नब्बे। ठीक है, तिरासी इंटू सत्तासी, तीन इंटू सात कितना हो गया इक्कीस और नौ इंटू आठ कितना हो गया बहत्तर। क्लियर है? अगले सवाल को देखो, जैसे ऐसे ही 113 को 107 के साथ गुना करना है। यहाँ पर तीन और सात का जोड़ कितना हो गया दस और ग्यारह दोनों समान है, यानी 11 को उसकी अगली संख्या के साथ गुना करिए 12 के साथ तो 132 और 3 को 7 के साथ गुना करिए तो 21। तो अगला सवाल आपके लिए comment बॉक्स में उत्तर दीजिए कि 21 इंटू उनतीस कैसा होगा। यहाँ पर एक था तो तेरह का एक गुना, यहाँ दो था तो चौबीस का दो गुना। अब जरा समझो यहाँ पे, यहाँ पर समझो, बत्तीस का मतलब क्या होता है, तीस से कितना ज्यादा है दो, पैंतीस का मतलब कितना होता है, तीस से ज्यादा है पांच, बत्तीस में पांच जोड़ लो तो भी सैंतीस आएगा, या पैंतीस में दो जोड़ लो तो भी सैंतीस आएगा। लिख दो यहाँ पर सैंतीस। ठीक है, अब तुम खुद देखो सैंतीस यहाँ कितना है, तीन है, यानी सैंतीस का तीन गुना करना है, तीस का तीन गुना होता है नब्बे, सात का तीन गुना होता है इक्कीस, नब्बे में इक्कीस जोड़ लो एक सौ ग्यारह, नब्बे में इक्कीस जोड़ लो एक सौ ग्यारह और पांच इंटू दो हो जाएगा तुम्हारा दस, पांच इंटू दो हो जाएगा दस, एक एक दो जीरो तुम्हारा उत्तर हो जाएगा। ठीक है, एक एक दो जीरो तुम्हारा उत्तर हो जाएगा। कोई भी बड़ी संख्या ले लो, बयालीस से ले लो तुम किसके साथ, मान लो तुम बयालीस को तुम तैंतालीस के साथ लेते हो, तुमने कहा ये दो ज्यादा है, तुमने कहा तीन ज्यादा है, बयालीस में तुम तीन जोड़ लो तो भी पैंतालीस होगा, या तैंतालीस में दो जोड़ लो तो भी पैंतालीस होगा। पैंतालीस आ चुका है, पैंतालीस का कितना गुना करोगे, चार गुना, पैंतालीस का चार गुना कितना होता है, एक सौ अस्सी होता है। ठीक है, और यहाँ तीन इंटू दो जोड़ लो, तीन इंटू दो तुम्हारा कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा, तुम लिख लो यहाँ पर। ठीक है, तीन इंटू दो जोड़ लो तुम्हारा कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। समझ में आई मेरे बात? सीधा सा सीधा एक लाइन में आंसर बयालीस इंटू तैंतालीस बयालीस किसी के साथ तुम कर सकते हो, सौ तक तुम ऐसे संख्याओं को लेके जा सकते हो। जैसे यहां पर देखो इक्यानवे में छह को जोड़ लो या छियानवे में एक को जोड़ लो, उत्तर हो जाएगा तुम्हारा संतानवे। उत्तर कितना हो जाएगा संतानवे। संतानवे का कितना गुना करना है, नौ गुना, संतानवे का तुम्हें नौ गुना करना है। अब नब्बे का नौ गुना कर लो कितना होता है, नब्बे का नौ गुना तुम्हारा होता है आठ सौ दस। ठीक है, और आठ सौ दस में तुम कितना जोड़ लो, नौ सते तिरसठ, तिरसठ यानी तुम्हारा हो गया आठ सौ तिहत्तर, तुम्हारा कितना हो गया आठ सौ तिहत्तर, आठ सौ तिहत्तर। ठीक है, और तुम्हारा छह कम छह कितना हो गया, छह हो गया, सीधा का सीधा उत्तर एक लाइन में तुम्हारा आ गया उत्तर। समझ में आई बात मेरे? ठीक, कैसे करेंगे पेपर में बैठ के ऐसे नहीं कि बचपन वाली कहानी करनी है। ठीक है, कि मान लो 27 को मुझे 18 के साथ गुना करना है तो हम कर रहे हैं आठ सते छप्पन का छः हाथ में पाँच, आठ दूनी सोलह और पाँच इक्कीस, फिर सत्ताईस से कम मान लो यहाँ पर सत्ताईस। ठीक है, यहाँ पर ऐसे लिख रहे हैं कि सात दो जीरो, ठीक है, और तब ये छः, आठ और चार सौ छियासी हम लेकर आ रहे हैं। ऐसे करोगे तो पेपर में काफ़ी समय लग जाएगा, ऐसे नहीं करना। एक तरीका बता रहा हूँ, वैदिक मैथ जिसे कहते हैं, और इसमें आप एक लाइन में आंसर लेकर आ सकते हैं। सबसे पहले इन दोनों को आपस में गुना करिए तो आठ का सात के साथ गुना करने पर कितना आएगा? छप्पन का छः आएगा। अपने हाथ में पांच कैरी रखना है, अपने मन में पांच कैरी रखना है। फिर इनको आमने सामने गुना करिए, ठीक है। और आमने सामने गुना करने के बाद क्या करना है? जोड़ देना है। जैसे आठ को दो के साथ गुना करने पर सोलह आता है, एक को सात के साथ गुना करने पर सात आता है, सोलह और सात तेईस होता है। और जो कैरी है उसको भी जोड़ दीजिए, तेईस और पाँच कितना हो जाएगा? अट्ठाईस का आठ हो जाएगा। अब कैरी आपका हाथ में दो रहेगा और फिर अब इधर से इसको गुना कर दीजिए, तो एक इंटू दो दो, दो जमा दो कितना हो जाएगा? चार। एक लाइन में आप चार सौ छियासी लेकर आएंगे तो आपको इतना गुना नहीं करना पड़ेगा। किसी भी दो अंकों का गुना करने के लिए क्या करना होता है, ये दो संख्या को पहले आपस में गुना करना है, फिर ये दो संख्या को आपस में गुना करके जो है, तो सबसे पहले इनको आपस में गुना करो, सात को एक के साथ गुना करो कितना आ जाएगा? सात आ जाएगा, ठीक है। फिर सात को तीन के साथ गुना करो इक्कीस, और तीन को एक के साथ गुना करो तीन, इक्कीस और तीन कितना होता है? चौबीस, चौबीस का कितना लिखेंगे? चार लिखेंगे, हाथ में कितना आ गया? दो आ गया। फिर तीन को तीन के साथ गुना करो नौ, नौ और दो कितना हो गया? ग्यारह हो गया। तो ग्यारह सौ सैंतालीस जल्दी जल्दी आप लिख पाएंगे।